जय जोहार संगवारी हो, नमस्कार, जय chhattisgarh. स्वागत है आप सबके आपके अपन YouTube channel CG vlogger mamta में। त संगवारी हो, आज मैं आप मन बर लेके
त संगवारी हो, आज मैं आप मन पर लेके आया हूँ mango burfi के रेसिपी, यानी कि आमा के बर्फी के रेसिपी, आमा के कतली के रेसिपी, जे भी आप मन ह कहाओ। खाए में इतना ज़्यादा स्वादिष्ट कि आप मन एक घाव बनाहू ना, हमेशा ये तरीका से जब कभी भी आप मन ला आमा मिली बना के खाना चाहो। बहुत ही स्वादिष्ट, सिर्फ तीन से चार चीज़ में बन के तैयार हो गए। तो आओ देख लो ये आसान से रेसिपी ला कैसे मैं बना के तैयार करे हूँ, सिर्फ आप मन पर एकदम आसान तरीका से कम सामान में। तो चलो फिर आज की रेसिपी ला शुरू कर लेथन।
उम्मीद है वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो ला लाइक कर दू, शेयर कर दू, जो भी नवा आते हमारे चैनल में सब्सक्राइब जरूर कर दू। तो चलो शुरू कर लेथन।
आमा के बर्फी बनाए बर संगवारी हो, मैं एकरा जो भी सामग्री ले हूँ आप मन ला बारी बारी से बता देता हूँ। सबसे पहले हमला चाहिए आमा। मैं एकरा छोटे छोटे साइज के चार ठन आमा ले रही हूँ, जेकर पल्प ला यानी कि ओकर गुदा ला निकाल के मिक्सी के जार में डाल के पीस ले हूँ। काबर कि निकालना गुदा ला पीसना बहुत आसान है, ओकर सेती वो स्टेप ला मैं आप मन के बीच में शेयर नहीं करे हूँ। गुदा गुदा ला ही हमला निकालना है। तो एक एला एकदम हमला चिकना पीस के तैयार करना है, यानी कि बिल्कुल भी गुठली या फिर रेशा नहीं रहना चाहिए, बहुत अच्छा से यह पिसाना चाहिए, तभी आपकी जो बर्फी है अच्छा बनी। और एकर अलावा हमला जो चाहिए होही, ये देख सकते हो आमा के तो पल्प हमला चाहिए, एला साइड कर देथन। ओकर बाद हमला चाहिए दूध पाउडर। जो असली स्वाद आही ना वो आही दूध पाउडर से। जी हाँ संगवारी हो, एकरा मैं ह तीन पैकेट, ये पाँच रुपये वाले पैकेट है ना, ओकर तीन पैकेट, एकर कला चार पैकेट के इस्तेमाल मैं ह करूँ। आप मन ह जितना आमा ले हो ओकर से आधा दूध पाउडर डाल सकते हो। अगर आधा भी आप मन का नहीं है, कम मात्रा में उपलब्ध है, तो आप मन ओला भी जो है डाल सकते हो। तो मैं एकरा चार पैकेट पाँच रुपये वाले पैकेट जो है ओला मैं डाल दे हूँ। अब एकरा शक्कर थोड़ा से तीन चम्मच के आसपास, काबर कि आमा भी मीठा है, दूध पाउडर भी मीठा है, तो शक्कर नहीं डालूँ तब होला चली। और एकरा मैं घी ले हूँ, देसी घी मोर करा हवे उपलब्ध, तो ओला मैं यहाँ जो है एमे डालूँ। चलो फिर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं कढ़ाई चढ़ा दे हूँ, एक चम्मच ही मैं देसी घी डाले हूँ संगवारी हो। और ओकर बाद डाल देना है एमे आमा के गुदाला। आमा के गुदाला डाले के बाद में एला बढ़िया से हमला चलाना है और बहुत अच्छा से एला होन देना है। लगभग आप मन ला पंद्रह मिनट के आसपास लगी एला बनाए में, पंद्रह से, आ, बीस मिनट लग सकते, काबर कि मैं धीमे धीमे आंच में बहुत अच्छा से एला पकाते हुए बनाहूँ। बहुत झन मन बहुत जल्दी भी एला बना लेते, पर जितना अच्छा से आप मन धीमी आंच में एला पकाहू उतना अच्छा बनी। लगभग चार से पाँच मिनट तक के मैं चला हूँ धीमी आंच में। ओकर बाद मैं डाल दे हूँ दूध पाउडर ला। जैसे कि आप मन देखा तो जतका आमा में ले हूँ ओकर से आधा मैं यहाँ दूध पाउडर ले हूँ। एकर से बहुत अच्छा स्वाद आही अगर अतना मात्रा आप मन ह दोनों के रखू ता। आमा के कलर बहुत अच्छा होते, एकर सेती हम कोई कलर वलर डाले की जरूरत नहीं है। बहुत झन मन कलर के इस्तेमाल करते, पर मैं एकरा कोई भी कलर के इस्तेमाल नहीं करे हूँ। एकरा हमला जो दूध पाउडर डाले हैं ओकर गुठली के ख़त्म होत ला एकदम अच्छा से चलाना है। आप मन चाहो तो थोड़ा थोड़ा करके भी एमे जो है दूध पाउडर ला डाल सकते हो। तो मैं एक साथ ही डाल दे रही हूँ, एकर वजह से थोड़ा बहुत जो है गुठली आ गई। तेला मैं विस्कर के सहायता से अच्छा से ये तरीका से जो है चला लूँ और बहुत अच्छा से एकर गुठली ला फोड़ लूँ।
तो देख सकते हो संगवारी हो, बिल्कुल ऐसे ही हमला एला पकाना है। ध्यान ये रखना है कि आंच बिल्कुल धीमी होना चाहिए और धीमी धीमी आंच में ये बर्फी ला बना के तैयार करना है। लगभग फिर से मैं यहाँ चार से पाँच मिनट तक के फिर एला पका हूँ। ओकर बाद में हम डाल देता हूँ शक्कर। शक्कर जैसे कि मैं आप मन ला बताया हूँ, आमा भी मीठा होथे, दूध पाउडर भी मीठा होथे, ओकर हिसाब से आप मन ह शक्कर डालू। अगर आप मन बहुत कम मीठा पसंद करते हो तो शक्कर बिल्कुल झन डालू, काबर कि दोनों मीठा होथे, एकर साथ मीठा अच्छा से में लग जाथे। एकर देख सकते हो आप मन ह किनारे ला हमला अगर इसे चिपकत जात ना, ओला खोलते हुए यानी कि निकालते हुए हमला चलाना है। अब एला कब तक आप मन ला पकाना है आप मन देखो, जब तक ये आपस में बंधाना शुरू नहीं हो जाए, यानी कि यह एक में हो जाए सब वह, फिर आप मन ला खुद ब खुद पता चल जाए कि अभी बस एला उतार लेना है। जैसे यह अच्छा से पक जाही यानी कि थोड़ा गाढ़ा हो जाही ना, बीच बीच में आप मन ला अउ एक एक चम्मच करके घी में डालते जाना है। एकर से यह किनारे ला छोड़ी और बहुत अच्छा से एकर अंदर जो है स्वाद आही। देखो संगवारी हो, फिर एक चम्मच में घी डाले हूँ और बहुत अच्छा से एला चला देता हूँ। फिर एक मिनट आधा मिनट चलाना है, फिर घी डालना है। ऐसे करके कम से कम चार से पाँच चम्मच के आसपास आप मन ला घी डालना है। अगर आप मन घी नहीं पसंद करो, घी नहीं खाओ तो आप मन एकरा तेल भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये देख सकते हो फिर से मैं डाल दे हूँ, ऐसे करके चार से पाँच चम्मच में डाल दे हूँ। देख सकते हो आप मन संगवारी हो, धीरे धीरे करके जो हमार आमा के पल्प है वो बढ़िया से कढ़ाई ला छोड़त हवे, यानी कि एक में जोड़त है। बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए। अगर आप मन ला पसंद है काजू किशमिश बादाम तो आप मन एकरा ओकर कतरन डाल सकते हो। मैं ऊपर में थोड़ा सा सजाहूँ, एकर वजह से एकरा नहीं डालत हूँ। एकरा बहुत अच्छा से यह एक में जुड़ गई है और एकदम अच्छा से पक चुके हैं, जैसे कि आप मन ला वीडियो में दिखत होही। बिल्कुल ऐसी होना चाहिए, लगभग पंद्रह सोलह सत्रह मिनट के आसपास हो जाए। ओकर बाद ही आप मन ला एक बार और डाल देना है तेल और बहुत अच्छा से एला घुमा घुमा के जो है चला लेना है, जिसे मैं चलाता हूँ। जब ये एकदम जेली के जैसे आ जाए ना, यानी कि आपस में पूरा बंधा जाए, ओकर बाद ही आप मन ला एला उतार लेना है। तो चलो अब मैं एला उतार लेता हूँ। याद रखो कि मैं पूरा जो आमा की बर्फी है ना, धीमे धीमे आंच में ही बनाऊँ, बहुत ज़्यादा तेज आंच के इस्तेमाल में नहीं करे हूँ। अब एक एक ठो प्लेट ले लेना है या ट्रे ले लेना है, ओला तेल से ग्रीस कर देना है, यानी कि तेल से पोत देना है ओला, कहे के मतलब एकर से हमार बर्फी आसानी से निकल जी, चिपके नहीं। अब एक जो हमन बर्फी बना के तैयार करके रखे हन, पका के रखे हन, ओला जो तेल लगे वाला प्लेट है ओमे डाल देना है और अच्छा से फैला देना है। चार ठन छोटे साइज के आमा ले रहे हूँ संगवारी हो, अतका कन से बहुत सारा भी बर्फी बन के जो है तैयार हो गई से बहुत ही स्वादिष्ट। ए तरीका से जरूर आप मन ट्राई करो। ये देखो एला इसे हमला फैला देना है।
ये देख सकते हो आप मन हा, हल्का से हाथ में पानी छू सकते हो या तेल छू सकते हो। ओकर बाद ऊपर ला भी हमला अच्छा से चिकना कर देना है ताकि ये दिखे में बहुत अच्छा दिखे और एक समान सबो तरफ अच्छा से जो है फैल पाए। एक मैं बादाम ले हूँ, बादाम ला थोड़ा सा कुचर के, कूट के या किस के एक ऊपर में डाल देना है। अगर आप मन का पिस्ता है, आप मन पिस्ता, काजू, किशमिश जो भी डालना है आप मन डालो, जो भी उपलब्ध नहीं है तो ओकर बिना भी बहुत अच्छा स्वाद देथे। काबर कि आमा के बर्फी है, आमा के खुद के अपन बहुत अच्छा स्वाद होथे, एकर सेती मैं इलायची पाउडर के इस्तेमाल नहीं करे हूँ। अगर आप मन इलायची पसंद करते हो तो आप मन इलायची पाउडर डाल सकते हो, जितना भी पसंद करते हो ओकर हिसाब से। बादाम डाले के बाद एला थोड़ा सा दबा देना है ताकि ये अंदर चिपक जाए, गिरे झन खाए के समय। तेल आप सेट होने देथन संगवारी हो लगभग चार से पाँच घंटा। ठंडा होए के बाद मैं डाल दे रहा हूँ फ्रिज में, जिसे यह नॉर्मल होइस ना ओकर बाद मैं फ्रिज में रख दे रहा हूँ। फ्रिज में रखे के बाद ये थोड़ा कड़ा हो गए है, यानी कि बहुत अच्छा से सेट हो गए है। अगर आप मन कर फ्रिज नहीं है तो आप मन एला बाहर बाहर में ही रख दो, अच्छे से ठंडा होने दो, ओकर बाद एला मनचाहे आकार में काट के बढ़िया से एंजॉय करो। तो एक फ्रिज में रखे के बाद बहुत अच्छा से यह कड़ा हो गए संगवारी हो। खाए में इतना ज़्यादा अच्छा लगथे ना, एक गाँव अपन बनाहूँ फिर आप मन एकर स्वाद पता चल जी। आसानी से कट जाथे, मनचाहे आकार में आप मन ला काट लेना है जैसे भी आप मन पसंद करत हो। मेला बर्फी के जिसे चौकोर चौकोर ही जो है काटत हूँ, ये देख सकते हो आप मन हा। बहुत कम सामान में बहुत ही अच्छा ये रेसिपी है, जरूर से ट्राई करो। काबर की आमा के सीजन अभी हवे संगवारी हो, जल्दी फिर आप मन हा पछतात रह जाहू, तेकर से दिखात हो जल्दी से बना के देखो। कोई भी कलर के इस्तेमाल नहीं हुए ओकर बावजूद बहुत अच्छा बने है। एकर मोटाई ला आप मन देख सकते हो, बिल्कुल ऐसे ही मोटा रखो, बहुत ज़्यादा पतला झन रखो, नहीं तो फिर निकाले के समय दिक्कत हुई और टूट भी सकते।
मम्मी।
तो ये देखो संगवारी हो, बस मेला अच्छा से काट ले हो। चलो फिर मैं आप मन ला प्लेट में निकाल के दिखाता हूँ। एकरा हमर आमा की बर्फी बहुत ही बढ़िया से बन के तैयार है, देख सकते हो आप मन बढ़िया से मैं प्लेट में निकाल दे, इतना अच्छा नरम बने है और खाए में बहुत ही बढ़िया है। तो ये देख सकते हो संगवारी हो, ए तरीका से मेला जमा भी दे हो। कैसे लगी इस वीडियो जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ आप मन।
उम्मीद है संगवारी हो आप मन ला मोर आज के रेसिपी हा पसंद आइस होही। पसंद आइस ना तो आप मन भी ए तरीका से जरूर से बना के देखो, खा के देखो, ओकर बाद अपन अनुभव ला अउ बताओ। अभी बता दो, बाद में अउ बताओ जब अपन बना के देखो ता। तो चलो फिर संगवारी हो, जल्दी बनाओ खाओ, अपन अनुभव ला मोर कमेंट बॉक्स में शेयर करो। मिलता हूँ आप मन से मैं जल्दी एक नवा वीडियो के साथ, तब तक मोला दो विदा।